केवल बैठ के सोचने से पैसा पॉकेट में नहीं आता, उसके लिए आपको आगे आना पड़ेगा, मेहनत करना पड़ेगा, तभी आप ऑनलाइन किसी भी प्लेटफॉर्म से पैसा कमा पाएंगे। बहुत सारे लोग केवल बैठ के यूट्यूब पे वीडियो देखते रहते हैं, भाई how to earn money online. तो केवल वीडियो देखकर आप प्लानिंग बनाते रहिएगा माइंड में कि कल से स्टार्ट करेंगे, कल से वीडियो बनाएंगे, तो वो कल आपके लाइफ में कभी नहीं आएगा। आप केवल सोचते रह जाइएगा, आपका जो एज है धीरे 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 निकल जाएगा। आप केवल सोचते रहिएगा, कभी स्टार्ट नहीं कर पाएंगे। जिस समय आप बैठ के वीडियो देख रहे हैं how to earn money online, उस टाइम आपके एज के बहुत सारे लोग पैसा छाप रहे होते हैं। आप मुझे ही देख लीजिए, मेरे चैनल पे अभी 800 प्लस सब्सक्राइबर है, बट फिर भी मैं अपने चैनल से अर्निंग करता हूँ। अब आप लोग सोचिएगा भाई कैसे अर्निंग करते हो, तो सिंपली इसका प्रूफ है ये माइक। मैं अपने घर से एक भी रुपया नहीं लिया हूँ ये माइक खरीदने के लिए। जो आप पर्दा देख रहे हैं या जो मैं पहना हुआ हूँ, मैं बहुत सिंपल फैमिली से बिलोंग करता हूँ, बट फिर भी मैं अपना वीडियो बनाने के लिए खुद से पैसा अर्न करके ये सब बनाया हुआ हूँ। ऑनलाइन भी मैं थंबनेल बना के बेचता हूँ, बैनर बना के बेचता हूँ, लोगो बना के बेचता हूँ, तो मैं खुद अर्निंग कर रहा हूँ, मैं खुद एक स्टूडेंट हूँ। तो अगर आप एक स्टूडेंट हैं तो आपको सिर्फ 2 घंटा टाइम देना है। भाई मैं आपसे मांग रहा हूं केवल 2 घंटा टाइम, आप आज से 2 से 3 मंथ के लिए 2 घंटा टाइम दीजिए। 2 घंटा, 2 से 3 घंटा में आपको एक वीडियो बनाना है, आराम से यूट्यूब पे अपलोड करना है। वीडियो कैसे बनाना है, किस टॉपिक पे बनाना है, कंटेंट कहाँ से फाइंड करना है, ये सारा कुछ मुझ पे छोड़ दीजिए, मैं आपको बताऊंगा। इस वीडियो में मैं आपको सब चीज़ बताऊंगा। उसके साथ साथ इस वीडियो में मैं आपको बहुत सारा शॉर्टकट ट्रिक भी बताने वाला हूँ, जिसके थ्रू आप बहुत कम टाइम में अपना वीडियो बना पाएंगे और आपका पढ़ाई भी डिस्टर्ब नहीं होगा। मतलब कि पढ़ाई के साथ साथ आप वीडियो भी बना लीजिएगा। और अगर 2 से 3 मंथ, मतलब समझिए कि 3 से 4 मंथ का हम लोग टाइम ले लेते हैं, 3 से 4 मंथ अगर आप रेगुलर सही तरीके से काम कर दिए, सही तरीके से वीडियो अपलोड कर दिए, तो आप भी 30 से 40 हज़ार या 50 से 60 हज़ार रुपया आराम से अर्न कर सकते हैं। मैं आपको प्रूफ भी दिखाऊंगा। बहुत सारे स्टूडेंट जो हैं वो online GK GS current affairs का वीडियो बना के मंथली लाखों रुपया अर्न कर रहे हैं। बट आप लोग केवल सोचेंगे भाई वीडियो देखेंगे, how to earn money online, video देखने से कुछ नहीं होगा, आपको आगे आना पड़ेगा, मेहनत करना पड़ेगा, वीडियो बनाना पड़ेगा। अब देखिए यूट्यूब पे क्या होता है, बहुत लोग अपना चैनल तो स्टार्ट करते हैं, 5 दिन वीडियो बनाएंगे, 10 दिन वीडियो बनाएंगे, चैनल से कोई रिस्पॉन्स नहीं मिलेगा तो वीडियो बनाना ही बंद कर देंगे, because उनको यूट्यूब के बारे में पता नहीं है। यूट्यूब सबसे पहले आपसे 5 से 6 मंथ का टाइम मांगता है। 5 से 6 मंथ आप YouTube को वीडियो बना के दीजिए, उसके बाद YouTube जरूर आपको प्रमोट करेगा, कभी ना कभी YouTube आपको प्रमोट करेगा। और जैसे ही आपको YouTube promote किया, आपका बल्ले बल्ले, आप बहुत ज़्यादा पैसा अर्न कर सकते हैं YouTube से। बट उतना पेशेंस कोई रखता ही नहीं है। 5 दिन वीडियो बनाया, 10 दिन वीडियो बनाया, सब्सक्राइबर नहीं बढ़ रहा है, वॉच टाइम नहीं मिल रहा है, वीडियो बनाना ही बंद कर दिया और वहीं से उसका ग्रोथ भी खत्म।
तो आपको ऐसा नहीं करना है, आप कम से कम 4 से 5 माह यूट्यूब पे टाइम दीजिए। देखिए आपको क्या लगता है, अभी ये जो मैं वीडियो बना रहा हूँ, अभी मेरा चैनल मोनेटाइज नहीं है तो मैं इस वीडियो से अर्निंग नहीं करूँगा, इस वीडियो से जो भी अर्निंग होगा वो यूट्यूब रखेगा। बट आपको क्या लगता है मेरा चैनल मोनेटाइज हो जाएगा तो अभी के टाइम में मेरे चैनल पे जितना वीडियो है सभी वीडियो से मैं अर्निंग करूँगा। तो अभी ये जो वीडियो है ये व्यर्थ नहीं जाएगा, ये जो मैं टाइम दे रहा हूँ इससे मुझे आगे चल के फ़ायदा होगा। तो ये सोच के आपको काम करना है कि आज जो आप वीडियो बना रहे हैं उससे आपको आगे फ़ायदा होने वाला है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए सबसे पहले मैं आपको कुछ चैनल का प्रूफ दिखा देता हूं, because जब तक आप लोग प्रूफ नहीं देखेंगे तब तक भरोसा नहीं करेंगे। तो सिंपली बगल में आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग दिखेगा। सिंपली हम सबसे पहले चलेंगे यूट्यूब पे, और यूट्यूब पे जाने के बाद हम यहाँ पे एक चैनल आपको दिखाएंगे। जस्ट यहाँ पे सर्च करते हैं जीके दृष्टि। सिंपली आप इस चैनल को देखिए, इन्होंने अपने चैनल पे ओनली 92 वीडियोज़ अपलोड किया है। अपने चैनल पे ये जीके जीएस का वीडियो डालते हैं, ओनली 92 वीडियोज, और ये अपने चैनल पे 4 मंथ से काम कर रहे हैं, मतलब 4 से 5 मंथ हुआ इनको अपने चैनल पे काम करते हुए। और 4 से 5 मंथ के अंदर आप इनके चैनल के सब्सक्राइबर को देख सकते हैं। सिंपली 88.7K subscriber है। आप सिंपली चलिए इनके चैनल का हम लोग हिस्ट्री देखते हैं। यहाँ पे चैनल को ओपन करेंगे और वीडियोस पे आते हैं। वीडियोस में पॉपुलर वीडियो को देखते हैं तो यहाँ पे 4 मंथ पहले इनका एक वीडियो वायरल हुआ था जिस पे 20 लाख व्यूज हैं। सिंपली आप देख सकते हैं यहाँ पे इनके चैनल को हमने देख सकते हैं 17 मई 2022 को इन्होंने अपना चैनल बनाया था, मतलब कि मई में बनाया और अभी क्या चल रहा है, नवंबर चल रहा है। तो मई से नवंबर आप देख सकते हैं कितना मंथ हुआ, और अभी ये अपने चैनल से अर्निंग कर रहे हैं। 50 प्लस तो ज़रूर अर्निंग करते होंगे। बहुत अच्छा खासा व्यूज आ रहा है इनके चैनल पे, जस्ट आप देख लीजिए 1.9 लाख, 1.9 लाख, 4.8 लाख, 5.7 लाख व्यूज है। कौन बोलता है कि एजुकेशनल वीडियो पे व्यूज नहीं आता है? देखिए आप, आपके सामने है, एजुकेशनल चैनल है और इतना जल्द ग्रो किया। टेक्निकल वाले, ब्लॉगिंग वाले कितना दिन तक बस ऐसे ही वीडियो बनाते हैं और देखिए ये भाई पैसा कमा रहे हैं। तो आपको ध्यान देना पड़ेगा, थोड़ा सा आप रिसर्च कीजिएगा तो आपको बहुत आइडिया मिल सकता है। केवल सोचने से नहीं होगा, आपको मेहनत करना पड़ेगा, काम करना पड़ेगा, थोड़ा सा रिसर्च करना पड़ेगा, तभी आप पैसा कमा सकते हैं। YouTube पागल नहीं है कि आपको फ्री में पैसा दे देगा, आपको मेहनत करना पड़ेगा, अपने कंटेंट को तगड़ा बनाना पड़ेगा। जब तक आपका कंटेंट बेटर नहीं रहेगा तब तक आपका वीडियो अच्छा से चलेगा नहीं, और वीडियो नहीं चलेगा तो पैसा कहाँ से आप अर्न कीजिएगा। तो इस तरह के कंटेंट पे आपको फोकस करना है। और अगर आप एक स्टूडेंट हैं और इस तरह का कंटेंट बनाते हैं तो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद है। आपका नॉलेज भी बढ़ेगा, आपका पढ़ाई भी डिस्टर्ब नहीं होगा और आराम से आप पैसा भी अर्न कर पाएंगे। अब इस तरह का वीडियो आपको कैसे बनाना है तो इस पर हम बात करते हैं। तो सिंपली ज़्यादा कुछ नहीं करना है, यहाँ पे आपको क्या करना है, करंट अफेयर्स सर्च करना है। करंट अफेयर्स का आपको वीडियो बनाना है। करंट अफेयर्स में सब कुछ आपका आ जाएगा, because इसमें कंपटीशन कम है और सबके कंपैरिजन में इसमें कंपटीशन कम है। आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको बहुत सारे वीडियो मिल जाएंगे।
इन्हीं वीडियो में से आपको क्या करना है, 20 से 30 क्वेश्चन आपको लिख लेना है अपने कॉपी में। जस्ट आप देख सकते हैं यहाँ पे, जैसे कि सबसे ऊपर हो गए गौरव सर। गौरव सर के वीडियो पे आप देख सकते हैं 17 घंटा में 5 लाख से भी ज़्यादा व्यूज है, देख सकते हैं। एजुकेशनल वीडियो है और इसका वीडियो का लेंथ देखिए 1 घंटा 42 मिनट, लगभग 2 घंटा का वीडियो और उस पर 5 लाख से ज़्यादा व्यूज है। आप सोच सकते हैं कितना अर्निंग हुआ होगा इस वीडियो से। उसके बाद नीचे आप एक वीडियो देखिए, 16 मिनट का वीडियो है और 20 घंटा में 62 के व्यूज है। कम नहीं होता है, बहुत ज़्यादा व्यूज है। और देखिए इसमें इस तरह का PDF बनाकर इन्होंने अपना मतलब कि वीडियो रिकॉर्ड किया है, PDF बनाकर। और ऐसा आप भी बना सकते हैं, इससे भी बेस्ट आप बना सकते हैं। मैं आपको स्लाइड बनाना सिखाऊंगा और स्लाइड बना के आप अपना वीडियो जो है और भी प्रोफेशनल लुक दे सकते हैं अपने वीडियो को। सिंपली देखिए यहाँ पे क्वेश्चन है, हाल ही में महिलाओं के खिलाफ हिंसा के उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया गया? तो यहाँ पे आंसर भी आपको मिल जाएगा 25 नवंबर। आपको क्या करना है, क्वेश्चन लिख लेना है, ऑप्शन लिख लेना है और इसका स्लाइड बनाना है। तो यहाँ से आप 4-5 वीडियो देखिएगा यूट्यूब से ही और उसी में से आपको कम से कम 20 से 30 क्वेश्चन लिख लेना है। और ये जो वीडियो है ये हर रोज़ अपलोड होता है। गौरव सर का वीडियो हर रोज़ देखिए, सुबह में आता है, प्रातः 6:30 बजे इनका वीडियो आता है। उसके साथ साथ ये जो चैनल है नेक्स्ट एग्जाम, इनका भी वीडियो हर रोज आता है। तो इन्हीं सब वीडियो से आपको कम से कम 20 से 30 क्वेश्चन लिख लेना है। उसके बाद आपको क्या करना है जस्ट मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले तो मैं आपको दिखा दूं कि स्लाइड आपको कैसे बनाना है। मैं पहले से बना के रखा हुआ हूं, आपको सिंपली दिखा देता हूं। तो जस्ट आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने ये हो गया हमारे वीडियो का थंबनेल। जो वीडियो आप बनाएंगे उसका थंबनेल आपको इस तरह से बनाना है। उसके बाद स्लाइड कैसे बनाना है तो ये मैं आपको दिखा दूं। यहाँ पे आप देख सकते हैं 27 नवंबर 2022 करंट अफेयर्स। हाल ही में किस देश ने ओरियन अंतरिक्ष यान लॉन्च किया? अमेरिका ने। तो यहाँ पे सिंपली ये हमारा स्लाइड कुछ ऐसे बनेगा। दूसरा स्लाइड आप देख सकते हैं, तीसरा स्लाइड आप देख सकते हैं। तो ऐसे आपको जितना क्वेश्चन आपके पास है उतना क्वेश्चन का स्लाइड बना लेना है। अब आप सोचिएगा कि सर इस तरह के स्लाइड बनाने में तो बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा, तो ऐसा कुछ नहीं है। मैं आपको ट्रिक बताऊंगा, आप बहुत आसानी से इस तरह का स्लाइड बना सकते हैं। तो चलिए हम सिंपली चलेंगे पिक्सल लैब ऐप पे। पिक्सल लैब ऐप का यूज करके आपको इस तरह का स्लाइड बनाना है। बट उससे पहले मैं आपको बता दूं कि आपको अपना वीडियो कैसे रिकॉर्ड करना है। तो उसके लिए आपको एक स्क्रीन रिकॉर्डर का यूज करना है। जस्ट आप देख सकते हैं मैं भी अपना वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं स्क्रीन रिकॉर्डर ऐप का यूज करके। सिंपली आप देख लीजिए, यहाँ पे आपको शायद दिख रहा हो स्क्रीन रिकॉर्डर ऐप। तो आपको सिंपली गूगल प्ले स्टोर पर जाना है और वहाँ से कोई भी एक स्क्रीन रिकॉर्डर डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद आपको अपने फ़ोन का रोटेशन मतलब कि इनेबल रखना है। रोटेशन इनेबल करके सिंपली जो स्लाइड हम बनाए हुए हैं यहाँ पे, जैसे कि ये स्लाइड हो गया हमारा, तो इस स्लाइड में ये फर्स्ट नंबर क्वेश्चन था, सॉरी इधर चला गया।
हाँ, तो ये स्लाइड को आपको ऐसे रोटेट करना है फ़ोन को, और रोटेट करने के बाद ये जैसे कि हमारा अभी स्क्रीन रिकॉर्डर इनेबल है तो यहीं से हम अपना मतलब कि स्टार्ट करेंगे। वीडियो को स्टार्ट कैसे करना है, तो स्टार्टिंग में बोल सकते हैं, हेलो दोस्तों, आज है 27 नवंबर और आज के इस करंट अफेयर्स की वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आज के 20 सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन को देखने वाले हैं। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने ओरियन अंतरिक्ष यान लॉन्च किया? तो इसका सही आंसर है अमेरिका। ठीक, उसके बाद फिर आप ऐसे आगे बढ़ेंगे, दूसरा स्लाइड आपके पास आ गया, फिर यहाँ पे तो चलिए अब देखते हैं सेकंड क्वेश्चन। और आपका सेकंड क्वेश्चन है, हाल ही में कौन फुटबॉलर 5 वर्ल्ड कप में गोल करने वाले पहले खिलाड़ी बने? आपके ऑप्शन है Neymar, Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा क्रिस्टियानो रोनाल्डो। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आपको अपने वीडियो को रिकॉर्ड कर लेना है। उसके बाद ये सब जो स्लाइड मैंने आपको दिखाया, इस तरह का स्लाइड आप कैसे बना सकते हैं, अगर आपको ये सीखना है तो प्लीज़ कमेंट करके हमें ज़रूर बोलिए। इस तरह का स्लाइड आप पिक्सल लैब ऐप में बना सकते हैं, चाहे इसका थंबनेल हो, चाहे ये जो स्लाइड आपने देखा, ये सब आप पिक्सल लैब में बना सकते हैं। अब देखिए इस वीडियो में मैं कंप्लीट क्यों नहीं बता पा रहा हूँ, because बहुत सारे भाई लोग कमेंट करते हैं कि भाई आपके वीडियो का लेंथ जो है वो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाता है। तो इसलिए मैं आप सभी से हाथ जोड़ के माफ़ी मांगता हूं कि इस वीडियो में मैं कंप्लीट नहीं बता पाऊंगा, इसके लिए मुझे सेकंड पार्ट बनाना होगा। हालांकि मैं ऐसा नहीं चाहता हूं, मुझे अंदर से खुद दुख हो रहा है कि मैं इस वीडियो में कंप्लीट आपको नहीं बता पा रहा हूं, बट फिर भी माफ़ कीजिएगा, because बहुत सारे लोग कमेंट करते हैं कि आपकी वीडियो का लेंथ बहुत ज़्यादा लंबा हो जाता है, इसीलिए मैं इस वीडियो में आपको कंप्लीट नहीं बता पाऊंगा। आप कमेंट कीजिए, मैं दूसरे वीडियो में आपको सारा कुछ बता दूंगा, मतलब कि ये जो है स्लाइड कैसे बनाना है, कैसे थंबनेल बनाना है, ठीक, ये सब कुछ मैं आपको दूसरे वीडियो में बताऊंगा। और वैसे भी अगर मैं ये सब आपको बताऊंगा तो उसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा, because आपको समझा समझा के बताना होगा, तो उसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा। तो प्लीज़ माफ़ कीजिएगा मुझे कि मैं इस वीडियो में आपको कंप्लीट नहीं बता पाया। तो दोस्तों I hope आज की इस वीडियो में मैंने जो भी इन्फॉर्मेशन आपको दिया वो सब आपको अच्छा लगा होगा। तो आज की इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं, और अगर आपको वीडियो चाहिए तो कमेंट कीजिए। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।